Supreme Court में बुधवार को Uttarakhand सरकार ने राज्य के जंगल में लगी आग पर काबू पाने के बारे में जानकारी दी। राज्य सरकार ने बताया कि सिर्फ 0.1 परसेंट वन्य जीव इस आग से प्रभावित हुए हैं। इस पर Supreme Court ने कहा कि क्लाउड सीडिंग यानी कि कृत्रिम बारिश या इंद्रदेव पर निर्भरता Uttarakhand में जंगल में आग की बढ़ती घटनाओं का निदान नहीं है और अधिकारियों को इस समस्या से निपटने के लिए एहतियाती उपाय करने होंगे। Uttarakhand सरकार ने राज्य में जंगल की भीषण आग पर काबू पाने के लिए उठाए गए कदमों से न्यायालय को अवगत कराते हुए कहा, आग की घटना के कारण राज्य का केवल 0.1 परसेंट प्रतिशत वन्यजीव क्षेत्र प्रभावित हुआ है। हालांकि मीडिया के कुछ वर्गों ने बताया कि Uttarakhand का 40 प्रतिशत हिस्सा जल रहा था, जो पूरी तरह से भ्रामक था। राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व कर रहे वकील ने न्यायमूर्ति बी आर गवई और न्यायमूर्ति संदीप मेहता की पीठ को बताया, पिछले साल नवंबर से राज्य में जंगल में आग लगने की तीन सौ अट्ठानवे घटनाएं हुई, वो सभी मानव निर्मित हैं। साथ ही उन्होंने बताया कि जंगल की आग के संबंध में 350 आपराधिक मामले दर्ज किए गए, उनमें बासठ लोगों को नामित किया गया। वकील ने कहा कि लोग कहते हैं कि Uttarakhand का 40 प्रतिशत हिस्सा आग से जल रहा है, जबकि पहाड़ में वन्यजीव इलाके का केवल 0.1 परसेंट भाग ही आग की चपेट में है। Uttarakhand के उप महाधिवक्ता उन्होंने कहा कि लोग कहते हैं कि Uttarakhand का 40 प्रतिशत हिस्सा आग से जल रहा है, जबकि इस पहाड़ी राज्य में वन्यजीव क्षेत्र केवल 0.1 परसेंट हिस्सा ही आग की चपेट में है और ये सभी मानव निर्मित थे। नवंबर से लेकर आज तक जंगल में आग की तीन सौ अट्ठानवे घटनाएं हुई, सभी मानव निर्मित। उप महाधिवक्ता ने पीठ के समक्ष अंतरिम स्थिति रिपोर्ट भी रखी, जिसमें जंगल की आग से निपटने के लिए अधिकारियों द्वारा उठाए गए कदमों का ब्यौरा भी समाहित था। शीर्ष अदालत ने साल 2019 में जंगल की आग पर एक याचिका की सुनवाई करते हुए कहा, ऐसी घटनाएं खासकर गर्मियों के दौरान पहाड़ी राज्यों में एक गंभीर समस्या पैदा करती हैं और इसका कारण बड़ी संख्या में देवदार के पेड़ों की मौजूदगी है, जो अत्यधिक ज्वलनशील होते हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.